दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं एयरटेल के बारे में बताऊंगा और airtel 5G के बारे में बताऊंगा। आपको पता है 2022 के अंदर ही 5G service Bharat के अंदर आने वाला है। डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन की तरफ से ये कॉन्फर्म भी कर दिया गया है कि भारत के अंदर मेनली जो 5G spectrum का ऑप्शन है वो मेनली 2022 के अंदर ही हो जाएंगे और ऑलमोस्ट 13 शहर के अंदर आपको वर्किंग 5G service देखने के लिए मिलेंगे। और इसके लिए मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूं, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो वो वीडियो को जाकर देख सकते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो के अंदर मैं पर्टिकुलरली एयरटेल के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, आए दिन आप reliance jio के 5G के बारे में डिफरेंट अपडेट सुने होंगे, वोडाफोन आइडिया के 5G के बारे में डिफरेंट अपडेट सुने होंगे, लेकिन एयरटेल के 5G launch के बारे में आपको बहुत ही कम अपडेट आज के डेट के अंदर मिले होंगे। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं एयरटेल के बारे में ही बताऊंगा और एयरटेल की तरफ से अपने 5G service launch के ऊपर क्या कुछ अपडेट हमारे पास निकल कर आए, पूरा डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत के अंदर अगर मैं फर्स्ट टाइम 5G launch की बात करता हूं, वो एयरटेल यहाँ पर किया था। सबसे पहले 5G testing Airtel की तरफ से किया गया था हैदराबाद के अंदर। एक बार आप सोच के देखिए, पिछले साल एयरटेल मेनली अपने 4G spectrum को एक डायनामिक स्पेक्ट्रम शेयरिंग की मदद से 5G पर कन्वर्ट किया था हैदराबाद के अंदर, जहां पर जो स्पीड यहां पर आ रहे थे वो मेनली डाउनलोडिंग स्पीड ऑलमोस्ट 260 Mbps आ रहे थे और अपलोडिंग स्पीड ऑलमोस्ट 75 Mbps के आसपास आ रहे थे। तो इस तरीके का जो 5G testing है मेनली डायनामिक स्पेक्ट्रम शेयरिंग को यूज करके एयरटेल ने फर्स्ट टाइम किया था। उसके बाद जियो मार्केट के अंदर आया, उसके बाद जो है वो डिफरेंट चीज़ हुआ, गवर्नमेंट की तरफ से कुछ 5G spectrum जो वो टेस्टिंग पर्पज़ के लिए हर एक टेलीकॉम कंपनी को दिया गया। तो इससे पहले आपको पता है कि जियो की तरफ से जो 5G testing हो रहा है वो नवी मुंबई के अंदर हो रहा है, ज़बरदस्त तरीके से चल रहा है। कुछ अपडेट भी हमारे पास निकल कर है कि ऐसा ऐसा स्पीड जो हमें देखने के लिए मिला है। सबसे ज़्यादा अपडेट 5G के बारे में तो हमें VI company की तरफ से निकल के आया है कि VI company के अंदर मिली मिलीमीटर वेव के अंदर जो डाउनलोडिंग स्पीड है वो four point three point seven G B P S तक के निकल के आते हैं। और भी काफ़ी ज़्यादा अपडेट जो है वो VI company की तरफ से निकल के आ रहा था, क्योंकि वोडाफोन आइडिया कंपनी मेनली दो जगह के अंदर अपने 5G testing कर रहा है। एक जो है वो गुजरात के गांधीनगर और सेकंड जो है वो महाराष्ट्र के पुणे, काफ़ी बढ़िया तरीके से कर रहे हैं। लेकिन काफ़ी दिनों से airtel 5G के ऊपर किसी भी तरीके का अपडेट निकल के नहीं आ रहा था। लेकिन फाइनली एयरटेल का जो 5G है वो ग्वालियर के अंदर हो रहा है, आपको पता है, इससे पहले मैंने बताया था। और एयरटेल के अंदर 5G को ऑलमोस्ट सक्सेसफुली यहाँ पर कंप्लीट कर दिया गया है। उसी के साथ साथ airtel 5G से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा आगे यहाँ पर आ जाते हैं, इसी कारण से आगे आ जाते हैं क्योंकि भाई देखो एयरटेल कंपनी का जो फंडिंग है वो काफ़ी ज़्यादा एयरटेल को मिल रहा है। Vodafone Idea company 5G auctions के अंदर पार्टिसिपेट कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा दुविधा है। लेकिन अगर मैं एयरटेल कंपनी की बात करता हूँ वो 5G से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा सीरियस है। उसी के साथ साथ डिफरेंट जगह से वो 5G के लिए फंड्स यहाँ पर एक्वायर कर रहे हैं। उसी के साथ 5G के साथ साथ अपने सैटेलाइट इंटरनेट के ऊपर भी एयरटेल यहाँ पर काम कर रहे हैं। अब अगर पर्टिकुलरली मैं जियो की बात करता हूँ तो वो सेल्फ सफिशियंट है।
जियो के अंदर इतना पैसा है कि वो किसी से ज़्यादा फंडिंग लेने की आवश्यकता नहीं है। जियो हालांकि डिफरेंट कंपनी के अंदर इन्वेस्ट कर रहा है, almost 200 million dollar different company के अंदर इन्वेस्ट वो कर रहा है। तो जियो बिल्कुल सेल्फ सेटिस्फाइड है, सेल्फ सफिशिएंट है, किसी भी तरीके का दिक्कत जियो के साथ नहीं है। लेकिन एयरटेल और वोडाफोन आइडिया ये जो दो कंपनी है जो 2016 साल से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल पर चल रहा था, एयरटेल कंपनी को एक ह्यूज अमाउंट ऑफ फंडिंग यहाँ पर मिल रहा है और इस फंडिंग को एयरटेल मेनली अपने 5G लॉन्च के ऊपर काम में लेंगे। और जो भी लोग आशा करके बैठे कि वोडाफोन आइडिया क्या भारत के अंदर 5G सर्विस को लॉन्च करेंगे, देखिए मैं आपको एक चीज़ साफ बता देना चाहता हूँ, वोडाफोन आइडिया के फाइनेंशियल कंडीशन अभी भी काफ़ी काफ़ी ज़्यादा खराब है, किसी भी तरीके का कैश फ्लो नहीं हो रहा है और जो इन्वेस्टर्स है वो किसी भी तरीके के इन्वेस्टमेंट जो है वो वोडाफोन आइडिया कंपनी के अंदर नहीं कर रहे हैं। और एक कंपनी के अंदर अगर इन्वेस्टमेंट ठीक तरीके से ना हो तो किस तरीके से वो कंपनी आगे बढ़ सकते हैं, आप खुद ये बताइए। क्या वो कंपनी आने वाले टाइम के अंदर सस्टेन कर पाएंगे? आपको क्या लगता है, कर पाएंगे क्या चीज़? तो इसी कारण से वोडाफोन आइडिया के अंदर 5G का काम तो काफ़ी बढ़िया तरीके से चल रहा है, लेकिन अगर वो फंड राइज नहीं कर पाए तो 5G ऑप्शंस के अंदर पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, और अगर पार्टिसिपेट नहीं कर पाए तो जितना भी 5G के अंदर अच्छे खासे टेस्टिंग कर लो भाई, भारत के मार्केट के अंदर टिक नहीं पाएंगे अगर बाकी प्राइवेट कंपनी के साथ वोडाफोन आइडिया कंपनी अपने 5G सर्विस को लेकर भारत के अंदर नहीं आते। अभी देखते हैं एयरटेल काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से अपने 5G का तैयारी कर रहे हैं। हो सकते हैं कि आने वाले अगस्त सितंबर के अंदर मेनली हमें 5G सर्विस भी देखने के लिए मिल जाए, लेकिन उससे पहले मेनली आशा किया जा रहा है कि मार्च या अप्रैल महीने के अंदर जो 5G स्पेक्ट्रम है उसका ऑप्शंस होंगे और उस ऑप्शंस के अंदर कौन से कंपनी कितना स्पेक्ट्रम पहले परचेस करते हैं वो सबसे पहले देखने वाली बात है। उसके बाद ही हम ये एजम्पशन लगा पाएंगे कि अल्टीमेटली वर्किंग 5G सर्विस आपको कब तक देखने के लिए यहाँ पर मिल सकते हैं। आपको क्या लगते हैं 5G से रिलेटेड कौन सा कंपनी यहाँ पर बाजी मार लेंगे? डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके जरूर बताइएगा। यही सारे अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आया, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।